हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल दोस्तों अगर आज मैं बोलू कि आज की रेस्पी आपके चेहरे की चमक को बढ़ाएगी तो आपको यकीन करना होगा तो आज हम बनाने वाले हैं आवले की मज़ेदार सी रेस्पी ये स्किन के लिए हेर के लिए आँखों के लिए बह चार महिनी तक स्टोर करके रख सकते हैं तो आज हम बनाने वाले हैं आवले की खटी मीटी लौंजी पूरी पराठे चावल के साथ ये चटनी बहुत टेश्टी लगती है तो चलिए फटा फट शुरू करते हैं वीडियो अगर थोड़ा सभी अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर से करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी कर लीजिएगा तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम आवला लिये हैं कोशिस कीजिएगा फ्रेस आवला लेने की मतलब जिसमें दाग धब्बे ना हो वहीं आवला आप यूज कीजिएगा इसे य रंबे समय तक टिकेंगे तो मैंने इसे अच्छे से धोलिया है आवले को कुकर में डालेंगे मैंने इसमें आदा गिलास पानी डाला है पानी कम ही डाले ज्यादा पानी डालने की जरूत नहीं पड़ती है कम पानी में भी अच्छे से बोईल हो जाते हैं और आदा चम्मच जिसमें हल्दी डालेंगे इससे कलर बहुत अच्छा आएगा थोड़ा सा नमक डालेंगे कूकर कर डखकन लगा देंगे और इसे हम तीन विशलाने तक पकाएंगे ताकि जो आवला है अच्छे से सोफ्ट हो जाए तो देखे कूकर में तीन सीटी लगा लिए और आवला अला करेंगे लौंजी में तो इसे मैंने साइड में रख दिया है और अब आवले के बीज निकाल कर इसकी जो कलिया होती है इन्हें अलग अलग कर लेंगे और यह देखे सर्दी इतनी जादा है कि आवले का भी पता नहीं चल रहा है यह कितने गरम है फिर भी मैंने बड़ी आस करने उसे जरूर से दवाए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलीज उसे भी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बैल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो आवले की कलियों को मैंने अलग-अलग कर छलेघाए जिलन DRC तरफ इधर मैंने घयस को ओन कर दिया है और एक फैन में एक बड़ा चमच ओउइल गरम कर लिया है सरसों का तेल है आप कोई भी देल यूज कर सकते हैं थोड़ी शाओ डालें लेगे सवेजान यूंअब य्डावन कर लेंगे और यह देखिए फ्रइय को मैस नहीं करना है कुछ थोड़े से साबूत भी छोड़ देने हैं इस तरह से हम चटनी बनाते हैं तो थोड़ी सी गाड़ी बनती है और टेश्ट भी बहुत अच्छा आता है तो थोड़े से मसाले अड़ करेंगे आधा चमच लाल मिश डालेंगे आधा चमच गरम मसाला ड लिएगे आधा चमच काला नमक डालेंगे नमक आप ध्यांद से डाल लिएगा तो ध्यांद से डाले और सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब मैंने यहाँ पे ले लिया है गुड ये 300 गुड है जितने आव ले थे उतना ही हमें गुड लेना है और मीठा आप अपने अकोर्डिंग कम जाधा कर सकते हैं और थोड़ा सा पानी हमने वो डाल दिया है जिसमें हमने यह आवले बोइल किये थे तो थोड़ा पानी कम लगा था तो बाकी का बचा हुआ पानी मैंने इसमें एड़ कर दिया है पानी को अच्छे से मिला देंगे और अब लास्ट में डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च यह मैंने 8-10 यह दरदरी कूट के लिए है काली मिर्च और इन्हें भी डाल देंगे और 4-5 मिनट इसे हम पक काड़ी हो जाएगी आमला सर्दियों में ही मिलता है तो इसका इस्तेमाल हमें किसी ना किसी रूप में जरूर करना चाहिए आमला हमारी स्किन के लिए बहुत फायदेमंद होता है ग्रोइंग एज को स्लो करता है इस चटनी को आप बच्चों के टिफिन में भी दे सकते और ठंडा होने के बाद आप इसे काच के साफ सुत्रे या चीनी मिटी के बरतन में रखिएगा पीतल या एलम्यूनियम तांबे के बरतनों का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा और जब भी चटनी निकाले साफ सुत्री चम्मत से ही निकाले इसे ये चटनी लंबे समय तक खरा बाई भाई